Hello friends, welcome to online study bites. This is Pratiksha Acharya. अगर आप सी टेट या एस टेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाकर अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए और सर्च कीजिए Pratiksha Acharya, जहां पर आप सभी कोर्सेज जो भी मैंने अपलोड किए हैं उनको देख सकते हैं। अगर आप सी टेट या एस टेट की तैयारी बहुत अच्छे से एक प्रॉपर तरीके से करना चाहते हैं बिना कोचिंग जाए हुए, तो आप अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन मॉडल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको टॉप educators के द्वारा हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में क्लासेस प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। यह कोर्स आप बहुत कम फीस में ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने इसको ज्वाइन किया है और इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। अगर आप ये कोर्सेज ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको एक referral code पूछा जाएगा, जहाँ पर आपको लिखना है प्रतीक्षा। अगर आप मेरा यूज़र नेम जो कि प्रतीक्षा है वह लिखते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये कोर्स ज्वाइन करने के बाद अब आप सभी टॉप educators को एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि उनके द्वारा जितनी भी लाइव क्लासेस प्रोवाइड करवाई जा रही हैं, अनलिमिटेड कोर्स जो अनअकैडमी के द्वारा प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, जितने भी नोट्स और ई बुक्स जो टॉप educators अपलोड करते हैं, उन सभी को आप इस सब्सक्रिप्शन मॉड्यूल को ज्वाइन, ज्वाइन करने के बाद पा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आज का वीडियो और देख लेते हैं क्या है।
Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा। लास्ट वीडियो में हमने बौद्ध धर्म के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा की थी, बौद्ध धर्म के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी और आज इस वीडियो में हम कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं बौद्ध धर्म से संबंधित कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक आइडिया हो जाएगा आपको क्वेश्चंस का और रिवीजन भी आपका हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी आगे इसी तरह के वीडियोस अपलोड होते रहेंगे जो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड होंगे, आपके एग्ज़ाम में आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? Gautam Buddha. Answer is Gautam Buddha, जिन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच ईसा पूर्व में। पाँच ईसा पूर्व में। फाइव सिक्स एंड थ्री पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के जन्म स्थान का नाम क्या है? गौतम बुद्ध के जन्म स्थान का नाम कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे लाइट ऑफ़ एशिया के नाम से जाना जाता है? लाइट ऑफ़ एशिया जाना जाता है महात्मा बुद्ध को। अगर आपने कभी एक बुक है लाइट ऑफ़ एशिया, अगर आपने पढ़ी हो तो उसमें सारा, सारी चीज़ें महात्मा बुद्ध के बारे में बता रखी हैं। तो लाइट ऑफ़ एशिया जो कहा जाता है वो महात्मा बुद्ध को कहा जाता है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध के बचपन में उनको सिद्धार्थ नाम से पुकारा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध ने के पिता का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन। शुद्धोधन शुद्धोधन उनके पिता का नाम था। और इनकी माता का नाम आपको बताया था, इनकी माता का नाम था महामाया। और ये इनके जन्म के सात दिन बाद इनकी मृत्यु हो गई थी महामाया की। तो इसके बाद इनकी सौतेली माँ ने इन्हें पाला पोसा, जो कि इनकी मौसी ही थी, और इनका नाम था प्रजापति गौतमी। क्वेश्चन आए, महात्मा बुद्ध की सौतेली माँ का नाम क्या था? तो आंसर होगा प्रजापति गौतमी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। महात्मा बुद्ध के पत्नी का नाम क्या था? महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम था यशोधरा। यशोधरा था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम, तो गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम था राहुल, और ये जब गौतम बुद्ध 28 वर्ष के थे तब इनका जन्म हुआ था राहुल का। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के सारथी का नाम क्या था? सारथी का नाम था चन्ना। चन्ना गौतम बुद्ध के सारथी का नाम था, जो अक्सर इन्हें बाहर राज्य की सैर करवाने के लिए ले जाया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर सत्य की खोज में निकल पड़े? तो जब उनके पुत्र का जन्म हुआ उसके एक साल बाद, यानी कि 29 वर्ष की आयु में उन्होंने अपने ग्रह को त्याग दिया और सत्य की खोज में निकल पड़े थे। नेक्स्ट है, सिद्धार्थ के ग्रह त्यागने की घटना को बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? आंसर है महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है।
नेक्स्ट इज बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु किसे बनाया? बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु बनाया अलार कलाम को। अलार कलाम को अपना प्रथम गुरु बनाया। बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु अलार कलाम को बनाया। नेक्स्ट है, बुद्ध ने अपने प्रथम गुरु से कौन सी शिक्षा प्राप्त की थी? सांख्य दर्शन की। सांख्य दर्शन की शिक्षा बुद्ध ने अपने प्रथम गुरु से प्राप्त की। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के दूसरे गुरु का क्या नाम था? पहले तो अलार कलाम थे और दूसरे थे रुद्रक। दूसरे गुरु का नाम था रुद्रक। नेक्स्ट है, उरुवेला में कितने ब्राह्मण बुद्ध के शिष्य बने हैं? उरुवेला में कितने ब्राह्मण बुद्ध के शिष्य बने? पाँच ब्राह्मण। उरुवेला में पाँच ब्राह्मण बुद्ध के शिष्य बने। आगे बुद्ध के पाँच शिष्यों के नाम क्या थे? पाँच शिष्य थे कौंडिन्य, बप्पा, भादिया, अस्सागी और महानामा। कौंडिन्य, बप्पा, भादिया, अस्सागी और महानामा। नेक्स्ट इज पैंतीस वर्ष की आयु में बिना अन्न जल ग्रहण किए आधुनिक बौद्ध गया में निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे कितने वर्ष की कठिन तपस्या के बाद बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई? तो पीपल के वृक्ष के नीचे और नदी का नाम है निरंजना, नदी के तट पर गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति हुई छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद, छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद। नेक्स्ट है, ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ को क्या कहा गया? जब उन्होंने ज्ञान प्राप्त कर लिया उसके बाद उन्हें गौतम बुद्ध और तथागत कहा गया। गौतम बुद्ध आप याद रख सकते हैं, गौतम बुद्ध कहा गया। सिद्धार्थ का गोत्र क्या था? सिद्धार्थ का गोत्र गौतम था। गौतम बुद्ध को किस रात्रि के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई? किस रात्रि के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई? आंसर है वैशाख पूर्णिमा, वैशाखी पूर्णिमा के दिन। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? पहला उपदेश वाराणसी के निकट सारनाथ में दिया था। अक्सर क्वेश्चन पूछा गया है, पहला उपदेश कहाँ दिया गया था? सारनाथ में। नेक्स्ट इज उपदेश देने की इस घटना को क्या कहा जाता है? उपदेश देने की इस घटना को क्या कहा जाता है? राइट ऑप्शन है धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है।
और नेक्स्ट इज महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को किस भाषा में दिया? तो महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को पाली भाषा में दिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। कहाँ पर दिया? सारनाथ में। उपदेश देने की घटना धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाती है और महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को किस भाषा में दिया? पाली भाषा में। इसी के साथ इस क्वेश्चन सीरीज को अभी यहीं रोकते हैं। कुछ और क्वेश्चन है बौद्ध धर्म से जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.